नमस्कार साथियों, नई वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, आखिरकार मध्य प्रदेश के कर्मचारियों को चार परसेंट डीए आज मिल सकता है, क्योंकि आज मोहन कैबिनेट बैठक है। आज चार मार्च सोमवार है। दोस्तों, महंगाई भत्ते सहित इन प्रस्तावों पर आज मोहर लग सकती है। तो चलिए जान लेते हैं एक एक करके। आप अपने विचार नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। स्मार्ट सिटी टू योजना को मिल सकती है कैबिनेट की स्वीकृति, कर्मचारी को चार परसेंट डीए देने का भी आ सकता है प्रस्ताव। दोस्तों, मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव की अध्यक्षता में आज सोमवार को मंत्रालय में कैबिनेट की बैठक सुबह साढ़े ग्यारह बजे आयोजित की जाएगी। इस बैठक में स्मार्ट सिटी टू योजना को कैबिनेट की मंजूरी मिल सकती है। इसके अलावा कैबिनेट में आम जन से जुड़े कई अन्य प्रस्ताव रखे जाएंगे। बताया जा रहा है कि केंद्र सरकार स्मार्ट सिटी टू योजना लॉन्च करने जा रही है। चयनित शहरों में नामों की घोषणा भी आज कल में होनी है। इस योजना में शामिल करने के लिए मध्य प्रदेश की सात सातों स्मार्ट सिटी से प्रस्ताव बुलाए गए थे, जिनमें भोपाल, इंदौर, उज्जैन, ग्वालियर और जबलपुर ने केंद्र सरकार के समक्ष अपने प्रस्ताव रखे थे। इसके साथ ही पांचों शहरों ने प्रेजेंटेशन देकर यह भी बताया था कि वे इस योजना में क्या-क्या काम करेंगे। इन पांचों शहरों ने ग्यारह सौ छप्पन करोड़ का प्रस्ताव रखा था। स्मार्ट सिटी टू में केंद्र सरकार ने देश भर के सौ स्मार्ट सिटी के प्रस्ताव पर मेरिट बनाया है और इसमें से टॉप अठारह स्मार्ट सिटी होना है। कुछ राशि केंद्र से मिलेगी तो कुछ राशि राज्य सरकार को अपने अंश से मिलानी होगी। सरकार सोमवार को होने वाली कैबिनेट बैठक में इस प्रस्ताव पर चर्चा करेगी। गौरतलब है कि इसके पहले इस परियोजना के तहत उज्जैन शहर के रुद्र सागर के कायाकल्प करने के लिए राशि दी गई थी। स्मार्ट सिटी टू में सरकार द्वारा पर्यावरण, आईटी और नवाचार पर विशेष तौर पर फोकस किया गया है। प्रदेश की सातों स्मार्ट सिटी के पहले चरण की सभी परियोजनाएं करीब पूरी हो चुकी हैं। वहीं लोकसभा चुनाव को देखते हुए कैबिनेट सात लाख कर्मचारियों को चार फीसदी डीए देने सहित एक दर्जन प्रस्ताव ला सकती है। तो दोस्तों, देखते हैं आज की कैबिनेट में चार परसेंट डीए वृद्धि का प्रस्ताव आता है नहीं, जो भी होगा हम आपको शाम को इसका अपडेट देंगे। तो आप हमारे चैनल से जुड़े हैं, सब्सक्राइब और बेल के आइकन को प्रेस करके वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।